असलाम अलेकुम तरकी बिन हवी के सिलसले में हमारी चौथी वीडियो है आप वीडियो की तेड़ाद से घबराएं ना क्योंकि दस-दस-पंद्रा-पंद्रा मिनल की वीडियो होते हैं ज्यादा लंबी वीडियो हम नहीं बना सकते नेट प्रॉब्लम्स की वजह से तो पिछली मरतबा आपने याद रखा कि एक जुम्ले का जो मसनद होता है वो अगर इसम हो या वो अगर सिफत हो तो ऐसा जुम्ला जुम्ले इस्मिया कहलाता है और अगर मसनद किसी जुम्ले का फैल हो तो वो जुम्ला जुम्ले फैलिया है आप एक और तरी किसी याद रख ले आप एक और तरीके से याद रख लें कि दूसरे एक तरीके से भी आप पहचान सकते हैं जुमले इसमिया का जो फैल होता है फैले नाकिस होता है जबकि जुमले फैलिया जो होता है उसका फैल फैले ताम होता है तो यहाँ दो और बातें आदी फैल नाकिस, फैल ताम फैल नाकिस की जो तारीफ है वो मैंने यहां लिखी है अगर आप किताब देखेंगे तो अलफाज के हेर फैर के साथ लगब यही तारीफ होगी तो आपको समझाने की खादिर मैंने यह तारीफ लिखी है फैल नाकिस वो फैल है जो अमुमन अकेले फाइल के साथ मुकमल माइनी नहीं नहीं देता फैल नाकिस वो फैल है जो अमुमन अमुमन लफज जो जो अमुमन अकेले फाइल के साथ मुकमल माइनी नहीं देता बलकि इनके साथ या अगर हम एक फैल लेंगे बलकि इसके साथ कोई इस्म या फैल या सफत खबर की सूरत में लाजिमी है फैल नाकस वो फैल है जिसको हम अगर किसी फाल के साथ, किसी इसम के साथ लगा दे और बीच में और कुछ ना रखें तो कोई मानी समझ नहीं आएगा मिसाल के तोर पर है ये फैले नाफिस है होना के मुख्तिल सूरत है एक सूरत है ये देखिए रशीद है अगर ये जुम्ला हम लिखते हैं कहीं किसी कॉंटेक्स के बगार मैं बात कर रहा हूँ इसलिए लफ़स अमुमन यहां आया आप देखिए किसी सयाकु सबाब के बगार आप ये जुम्ला लिए जी रशीद है अब देखिए ये तो कोई बात ही नहीं हुई तो फाइल रशीद है तो लेकिन फाइल के साथ ये लफ़स ये फैल अकेले में कुछ मानी नहीं नहीं देता साथ में कोई खबर होनी चाहिए साथ में कुछ और होना चाहिए साथ में चाहे कोई और फैल हो चाहे कोई इसम हो चाहे कोई सिफत हो तब ही मानी निकलते है जुम्ली की तो ऐसा फैल जो अकेले फायल के साथ, अकेले किसी इसम के साथ, या किसी फायल के साथ, अकेले मानी नहीं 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 आए, ऐसे फैल को कहते हैं, फैले नाकिस, फैले नाकिस आपको याद रखना है, जिस तरह पिछली वीडियो में आपने याद रखा और मसन दिला याद रखा इस वीडियो में आफ फैल नाकस याद रखिए फैल नाकस बहुत जरूरी है समझने के लिए फैल नाकस वो फैल है फैल की जम्हा है अफ़ाल अफ़ाल नाकसा वो अफ़ाल है वो फैल है कि अकेले किसी फाइल के साथ माणी नहीं देडी ये है लफज, फैल है तो रुशीद है कोई मतलब ही नहीं निकलता क्या है? कहा है? तो हम जब ऐसे लिखेंगे रुशीद, नादान है तो अब है का माणी इस नादान लफज से इस सिफ़त से माणी पूरी होगी तो फैल नाकिस वो फैल है जो अकिले फैल के साथ काम नहीं देता जो अकिले फैल के साथ कोई माणी मुकमल माणी नहीं देता इसके लिए बैलकि इसके साथ कोई इसम या फैर या सिफ़त खबर की सुरत में लाजिम है अब रशीद नादान है तो यहां एक सिफ़त आ गया इस फैल के साथ खबर की सूरत में तो अब इसने मुकमल माहनी दिया तो यह फैल जो है यह फैल नाकिस है या मकसरन आप यू कह सकते हैं वो फैल जो काम को जाहिर में ही करता वो फैल जो काम को जाहर नहीं करता वो फैल फैल नाकिस कहलाता है या पूरे काम को जाहर नहीं करता आप ये देखिए रशीद नादान है इस बात पर आप गोर कीजिए इस जुमले पर आप पूरा गोर कीजिए रशीद नादान है रशीद के एक सिफ़त बयान हो रही है कोई काम बयान नहीं हो रहा है कोई काम बयान नहीं हो रहा है इस फैल से है तो फैल है लेकिन इस फैल से यहां कोई इधर इधर इस फैल से कोई काम कोई काम इस फैल से कोई काम बयान नहीं हो रहा है रशीद नादान है इस जुम्ले को पढ़कर इस जुम्ले को सना कर अगर किसी से भी पूछा जाए बाया बो रशीद ने क्या काम किया नहीं कोई काम नहीं है तो यहां ऐसे फैल को हम कहते हैं फैल नाकिस जिससे कोई काम जाहर नहीं हो या पूरा काम जाहर नहीं हो मैं फैल नाकिस की तहरी फिर बोलता हूं फैल नाकिस वो है जो अकेले फैल के साथ मुकमल मानी नहीं देता मसला है फैल नाकिस है लफज फैल नाकिस है अगर हम इसको फैल के साथ लगाएंगे رشید है तो कोई माणी नहीं है इसके साथ कोई और लफज होना जोरी है चाहे वो लफज फिर फैल हो या फिर वो सिफत हो या फिर वो इस्म हो तब ही ये फैल माणी देगा रशीद नादा में अब यहां एक सिफत की वज़े से जमला मुकमल होता है माणी मुकमल होते हैं तो दूसरी सूरत में आप यह कह सकते हैं कि फैल नाकिस वो फैल है जो किसी काम को जाहिर नहीं करता या पूरे काम को जाहिर नहीं करता इसके बरकस फैल ताम वो फैल है जो अकिले फैल के साथ पूरा माणी देते है मसला रशीद आया रशीद आया आया फैल है रशीद आया आना मसदर से आया माजी आना मसदर है तो आना से आया अब जुम्ला देखिए अगर मैं लिखता हूं रशीद है तो यह फैल नाकस है यह फैल लफज ए आया तो यह फैल उताम है क्योंकि अकले फाइल के साथ काम लिता है अब समझ गए हूंगे वो फैल जो अकले वाहिद सिर्फ फाइल के साथ मुकम्ल मांड हीन देता वो फैल नाकस वो फैल जो किसी अ되는 लफज के बिगर जब फाइल के साथ लगाए जाए तो मुकमल जमला बनता है मुकमल माइन जिता है ऐसे को कहते है फैले टाम तो आया फैले टाम है और है लफज फैले नाकिस है अफैले नाकिस आप देखिए फैले नाकिस जो आम तूर पर अर्डू में इस्तेमाल होते हैं इससे भी अलावा कुछ हो सकते हैं आम तोर पर यहां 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 यह अफ़ाल नाकसा है है यह फैल नाकसा है है और था और थे हो गया बन गया वगयरा यह अफ़ाजा फियाद रखी यह अफ़ाल नाकसा है फैल नाकसा है और यह फैल ताम बनते हैं तब जब इनके साथ कोई और फैलाता है तो खाता है फैले फैले ताम है अगर सिर्फ है हो रशीद नादान है तो ये तब फैले नाकस है समझे ना बात तो है, है, था, थे, हो गया, बन गया वगयरा ये अफ़ाले नाकसा हैं आप यहां कन्फ्यूज मत हो जाएए, एक चीज़ आप जहन में जरूर रखिए मैं यहां लिखता हूँ आपको समझाने के लिए एक बात है कहीं आप अला बचाए परेशानी में न पड़ जाएं अगर हम लिखते हैं, रशीद आता है या रशीद आया है या रशीद खाता है तो यहां आप जरूर यह बात याद रखे आप यह मत कहिए कि हमें उस्ताद ने कहा है कि हैल लफ़ जो है फैल नाकस है, नहीं अगर खाली है तो फिर यह फैल नाकस है लेकि यहां खाता है फैल है यहां सिर्फ है नहीं है, बिलकि खाता है मुकमल फैल है, तो यह फैल ताम है यहां, इसके बार कर सकर हम लिखेंगे, रशीद, बीमार है, अब बीमार फैल तो नहीं है, यहां खाता है फैल बनता है पूरा, अब बीमार फैल नहीं है, बीमार यहां तो इसम है यहां सिर्फ है अब यहां सिर्फ है तो यहां इस जमले में इस जमले में यह लफज है जो है यह फैले नाकिस है और इसमें इक खाता है पूरा है तो यह फैले ताम है तो मैं फिर दोराता हूं कि फैले नाकिस वो फैल है जो अकेले फाइल के साथ मुकमल मानी नहीं देता और फैले ताम वो ह जो फाइल के साथ सिर्फ अगर फाइल के साथ हो तो मुकमल मानी देता है मैं फिर दोनों जुम्ले लिखता हूँ रशीद है तो यहां है जो फाइल है अकिले फाइल के साथ है तो मानी मुकमल नहीं होती है रशीद है कुछ मानी नहीं देता है रशीद खाना खाता है रशीद ताम क्या है आप देखिए जिस जुम्ले में फैले नाकिस हो वो जुम्ला जुम्ले इस्मिया जिस जुम्ले में फैले नाकिस हो वो जुम्ला जुम्ले इस्मिया और जिस जुम्ले में फैले ताम हो वो जुम्ला जुम्ले इस्मिया बिलकुं फैले ताम और फैले नाकिस जब आप समझे तो आपको जुमले भी समझा जाएंगे कि कौन सा जुमला जुमले इसमिया है जुमले इसमिया वो जुमला है जिसमें क्या है फैल नाकिस है उसमें फैल ताम नहीं होता है और जुमले फैल या वो जुमला है उसमें फैल ताम होता है मुकमल फैल होता है मैं फिर सम तो इस जुम्ले पर आप देखिए लड़का तो कोई फैल नहीं लड़का एक इसम है ये जानते हैं आप तो यहां जो फैल है सिर्फ एक लफज है वो है और ये सिर्फ जो है लफज ये फैल नाकिस है तो फैल नाकिस है इस जुम्ले में तो रशीद अच्छा लड़का है ये जम्लुप झम्ल इसमिछा क्युकि जम्ल इसमिछा में फैल नाकिस होता है जम्ला इसमिछा। रेशीत अच्छा लड़का है। अब रशीद खाना खाता है रशीद खेलता है आप दीखिए इसमें रशीद तो फाइल है और पूरा जो लफ़ खेलता है ये फैल है ये फैल ताम है खेलता है फैल ताम है तो इस जमले में फैल ताम है इस जमले में फैल नाकिस है जिसमें फैल नाकिस वो जमले इसमिया जिस इसरी मैं आपको तिसरा तरीका बताता हूँ पहचानने का कि जुमले इसमिया है कि जुमले फैलिया है आम मैं कलास में इसी तरीके से समझाता हूँ जिससे आपको इम्तिहान में ये समझा जाए कि दिया गया जुमला जुमले इसमिया है या जुमले फैलिया है अब देखिए जुम्ले के मानी पर गोर कीजिए आपको समझा जाएगा वहां बड़े जुम्ले नहीं पूछे जाती वहां पेचे दा जुम्ले नहीं पूछे जाती मैं भी आपको सवाल नामे दिखाता हूँ पिछली इम्तिहानों के तो आप देखिए कि जुमले पर गोर कीजे थोड़ा आदे मिनट में आपको समझा जाएगा एक मिनट में आपको ज्यादा से ज्यादा समझा जाएगा मानी पर गोर कीजे कि जिस जुमले से किसी आदमी का किसी फाइल का करने वाले का कोई काम करना जाहिर होता हो कि उस आदमी ने ये काम किया है या वो आदमी ये काम करता है जिसे ये बात जाहिर होते है कि कोई काम हो रहा है कोई काम कर रहा है कोई काम कर रहा है कोई काम हो रहा नहीं बिलकि कोई काम कर रहा है किसी ने कोई काम किया है तो जिस जुम्ले से ऐसा जाहिर हो वो जुम्ले फैलिया मसला रशीद खिलता है तो यहां साबित होता है कि हमारे जहन में फोरन ही आता है कि रशीद यह काम करता है रशीद खाना खाता है रशीद दोड़ता है तो रशीद यह काम करता है अब देखिए जिस जुम्ले पर गोर कीजे जुम्ले के माईगी पर गोर कीजे जिस जुम्ले से आपको ये समझाए कि कोई आदमी कोई काम कर रहा है या किसी ने कोई काम किया तो ऐसा जुम्ला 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 फैलिया और जिस जुमले में किसी ने कोई काम नहीं किया या कोई ऐसा काम आदमी नहीं कर रहा तो ऐसा जुमला जुमला इसमिया यह तीसरी बार में किया मसला रशीद अच्छा लड़का है अब जब आप इस जुमले पर गोर करेंगे रशीद अच्छा लड़का है इस जमले में किसी ने कोई काम किया? नहीं, हमीद तहसिलदार बन गया, हमीद तहसिलदार बन गया, बन गया, यहां फैले नापिस है, हमीद तहसिलदार बन गया, हमीद ने कोई काम किया? नहीं, अगर यू होता कि सरकार ने हमीद को तहसिलदार बना दिया, तो सरकार ने काम नहीं किया तो ये जملह इसमिया है आप आखर में मैं पिछले वीडियो और आज के वीडियो में जो बातें मैं आपको कही उनका इयाद्या करता हो रूजन करता हो आप शाट में फिर से समझे कि ये पहचानने के लिए कि दिया गया जुमला जुमला इसमिया है या जुमला इफैलिया है तो इसके लिए आप तीन तरह से समझ सकें ये बात एक बात आप जुमले के मसंद पर गोर कीजिए मसंद पर गोर कीजिए मसंद अगर इस्म है या मसंद अगर सिफ़त है तो जुमला जुमले इस्मिया है और अगर मसंद फैल है तो जुमला जुमले फैलिया है मसनद पर आप गोर किजिए पिछली वीडियो देखे मसनद अगर इसम है या सिफत है तो ऐसा जमला जमला इसमिया है मसनद अगर फैल है तो ऐसा जमला जमला फैलिया है मैं दोनों की मिसाले देता हूँ रशीद खेलता है यहां मसनद खेलता है तो यहां जो बात साबित की जा रही है तो वो मस्नद, मस्नद खेलता है तो यह फैल है तो यह जमला जमले फैलिया है अब रशीद बीमार है रशीद बीमार है यहां बीमार मस्नद है तो यह फैल नहीं है यह आप इसम है यह शिफत है तो यह जमला जमला इसमिया है जिस जमले का मसनद इसम हो या सिफ़त हो जमला इसमिया है जिस जमले का मसनद फैल हो वो जमला इसमिया है और मसनद और मसनद इला है मैंने आपको पिछली वीडियो में बता लिया है अब दूसरा तरीका तहचानने का अगर जमले में फैले नाकिस है तो वो जमले इसमिया है और अगर जमले में फैले ताम है तो वो जमले फैलिया है और तीसरा तरीका आम तरीका आम तरीका कि आप जमले पर गोर कीजिए अगर ये थाबित हो रहा है जमले से ये समझ रहा है कोई किसी ने कोई काम किया या कोई काम कर रहा है तो ऐसा जुमला जुमला फैलिया और अगर जुमले से किसी के कोई काम करने की बात समझ नहीं आ रही है किसी ने कोई काम नहीं किया जुमले में कोई आदमी कोई काम नहीं कर रहा है जुमले में मसला रशियत अच्छा लड़का है जुमले में कोई काम नहीं किय तो ऐसा जुमला जुमला इसमिया है जिसमें काम हो रहा हो जिसमें किसी ने कोई काम किया हो तो वो जुमला जुमला इसमिया है जिस जुमले से किसी के काम करने की बात समझ ना आए वो जुमला जुमला इसमिया है ठीक है ना? तो एक और वीडियो इसके बाद बनाते हैं वो भी देखी थैंक यू